HDFC home loan के बारे में आज हम लोग समझने जा रहे हैं। आपको एक चीज बता दूं कि अगर आप home loan का सारा डाटा निकाल कर देखोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि HDFC home loan जो है कई सरकारी बैंकों को भी पीछे छोड़ देता है। इसके पीछे क्या कारण है कि लोग इतना ज्यादा hdfc bank पे ट्रस्ट करते हैं, इस चीज को आज हम लोग समझने जा रहे हैं। hdfc से home loan कैसे लेना है, क्या-क्या इसके फायदे हैं, क्या टर्म एंड कंडीशन को आपको फॉलो करना है, क्या पेपर्स आपके पास होने चाहिए और फॉर्म भरते समय या फिर एप्लीकेशन करते समय किन बातों का ध्यान रखना है ताकि आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट ना हो। सबसे ज्यादा लोन तो जरूर देता है HDFC home loan, लेकिन बहुत सारे लोगों का home loan रिजेक्ट भी होता है, वो भी छोटी-छोटी गलतियों के कारण, क्योंकि वो हर एक टर्म एंड कंडीशन को अच्छे से नहीं समझते हैं। तो समझेंगे कि HDFC home loan में क्या-क्या स्कीम्स है और कौन सा स्कीम आपके लिए सबसे बेहतर होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। HDFC bank home loan के आउटलाइन को समझिए। सबसे पहले आता है इसका ब्याज दर। ब्याज दर जो है 8.70% से स्टार्ट हो जाता है, बाकी टोटली डिपेंड करता है कि आपका सिबिल स्कोर क्या है। अब बात करते हैं लोन कितना मिलेगा आपको, तो प्रॉपर्टी राशि का 90%, जो प्रॉपर्टी का पूरा वैल्यूएशन होगा उसका 90% तक आपको home loan मिल जाता है hdfc में। अवधि जो होता है 30 साल, सभी सरकारी बैंकों में भी और प्राइवेट बैंकों में भी home loan अप्रॉक्स 30 साल के लिए ही दिया जाता है। आप प्रोसेसिंग फीस समझते हैं। कई बार लोग ये बोलते हैं कि प्राइवेट बैंक जो है बढ़ा चढ़ा के प्रोसेसिंग फीस लेते हैं, तो इस मामले में hdfc ने बहुत ही क्लियर कॉन्सेप्ट रखा है। जो लोग सरकारी जॉब करते हैं या फिर कोई प्रोफेशनल काम करता है, जैसे डॉक्टर है, इंजीनियर है या फिर कोई भी प्रोफेशनल है, तो उस कंडीशन में उसको लोन राशि, टोटल जो लोन अमाउंट होगा उसका 0.50% या फिर 3000 रुपए, दोनों में से जो भी अधिक होगा वो उसको प्रोसेसिंग फीस लग जाएगा। और जो लोग प्राइवेट जॉब करते हैं उनके लिए टोटल लोन अमाउंट का 1.50% या फिर 4500 रुपए, दोनों में से जो अधिक बनता है वो आपको प्रोसेसिंग फीस लग जाएगा। अब एक क्वेश्चन जो लोग नॉर्मली पूछते हैं मुझसे कि कितना तक लोन मिल जाएगा hdfc में, तो आपको बता दें hdfc में लोन का कोई एमडी लिमिट नहीं है। 75 लाख से अधिक तक का आप इजीली लोन ले सकते हैं। टोटली डिपेंड करेगा आपके प्रॉपर्टी वैल्यू पे और आपके इनकम पे। home loan लेते समय सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आप देखते हैं वो होता है ब्याज दर, क्योंकि ब्याज दर में 0.1% भी अगर ज्यादा या कम होता है तो उसका फर्क आपको आपके ईएमआई पर दिखने लग जाता है। तो समझते हैं कि भारत के टॉप 5 बैंक जो है उसमें hdfc जो है किस तरह का ब्याज दर प्रोवाइड कर रहा है और hdfc से home loan लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। सबसे पहले ये देखिए कि अगर आप एसबीआई से home loan लेते हैं और 30 लाख तक का home loan लेते हैं तो उस कंडीशन में ब्याज दर जो है आपको 8.50% से लेकर 9.85% तक पड़ता है। वहीं अगर आप 30 लाख से ऊपर और 75 लाख तक का home loan लेते हैं तो आपको ब्याज दर सेम पड़ता है 8.50% से लेकर 9.85% तक, लेकिन 75 लाख से जैसे ही ऊपर जाएंगे उसमें भी कोई बदलाव नहीं आ रहा है एसबीआई में। मतलब एसबीआई का ब्याज दर जो है फिक्स है, लेकिन एसबीआई में सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि उसमें डॉक्यूमेंटेशन मतलब बहुत ज्यादा पेपर्स का डिमांड किया जाता है। दूसरा चीज अगर आप बात करें hdfc bank का, तो इसका ब्याज दर परसेंट से शुरू है और अगर आप पचहत्तर लाख तक का लोन लेते हैं और आपका सिविल स्कोर अच्छा है और आपका प्लॉट का वैल्यूएशन अच्छा है तो उस कंडीशन में आपको ब्याज दर जो है आठ पॉइंट सत्तर परसेंट का ही पड़ेगा। वहीं एक्सिस बैंक वगैरह का ब्याज दर HDFC बैंक से काफी ज्यादा है, आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट से तो इनका ब्याज दर स्टार्ट ही होता है। HDFC बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक का जो है ब्याज दर अप्रॉक्स सिमिलर है। लेकिन बात करते हैं फायदे की, तो HDFC बैंक जो है बहुत ही ट्रस्टवर्दी बैंक है और भारत में इसका एक अलग ही स्थान है। तो HDFC बैंक से home loan लेना as compare to Kotak Mahindra bank ज्यादा बेटर है। HDFC का सबसे बेसिक जो home loan स्कीम है, जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है, उसका नाम ही है HDFC home loan scheme. इस स्कीम का सबसे बड़ा क्या फायदा है कि इसमें आप कोई भी प्राइवेट डेवलपर द्वारा बनाया गया बिल्डिंग खरीद सकते हैं, बंगला खरीद सकते हैं, घर खरीद सकते हैं, फ्लैट खरीद सकते हैं। आपको यह भी बता दें कि कई स्टेट में जो है नगर निगम बिल्डिंग बनाकर फ्लैट बनाकर बेचती है, जैसे हो गया डीडीए हो गया, एमएचएडीए हो गया, ये सब जो फ्लैटें बेचती है वो भी आप इस स्कीम के खरीद सकते हैं। कोई भी कॉर्पोरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में अगर आपको फ्लैट लेना है वो भी आप इससे ले सकते हैं। कोई भी अपार्टमेंट लेना है या फिर अपना घर बनाना है, उस कंडीशन में भी आप ये HDFC का home loan स्कीम के तहत लोन ले सकते हैं। इसमें जो आपको लोन दिया जाता है वो 30 साल के अवधि के लिए दिया जाता है। और जो चीज आपको समझना जरूरी है वो है इसका इंटरेस्ट रेट। आठ पॉइंट सत्तर परसेंट से इसका इंटरेस्ट रेट शुरू हो जाता है। और processing Fees की बात करें तो जो नौकरी पेशा लोग हैं या फिर कोई भी बिजनेस वगैरह करते हैं उनके लिए processing Fees अलग-अलग है। नौकरी पेशा लोगों के लिए processing Fees zero point पचास परसेंट से स्टार्ट हो जाता है और मैक्सिमम तीन हजार रुपए तक जाता है। जीरो पॉइंट पचास परसेंट या फिर तीन हजार, दोनों में से जो अधिक होगा वो आपसे लिया जाएगा। और जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए जो है वन पॉइंट फिफ्टी परसेंट, मतलब एक पॉइंट पचास परसेंट टोटल लोन राशि का या फिर पैंतालीस सौ रुपए, दोनों में से जो अधिक होगा वो आपसे लिया जाएगा। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम जो है जिसे बैलेंस ट्रांसफर स्कीम कहा जाता है HDFC का, उसको समझिए। सबसे पहले आपको यह समझना जरूरी है कि home loan balance transfer scheme होता क्या है। इसमें क्या है कि आपका पहले से किसी और बैंक में home loan चल रहा है, लेकिन आप उस इंटरेस्ट रेट से कम इंटरेस्ट रेट पे आपको HDFC home loan दे रहा है, तो आप उस home loan के राशि को HDFC बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। इसे कहा जाता है home loan balance transfer scheme. इस स्कीम में फायदा क्या होता है कि अगर आपका मौजूदा बैंक में ब्याज दर एग्जाम्पल के लिए दस परसेंट चल रहा है और HDFC में आपको आठ पॉइंट सत्तर परसेंट पे मिल रहा है, तो आप सारा बैलेंस जो है इसमें ट्रांसफर कर सकते हैं। आपको जो है उसी लोन राशि को भरना होगा HDFC में, जैसे आप उसमें भर रहे थे अब आपको HDFC में भरना है। इसमें भी आपको जो चुकाने का समय अवधि है वो बीस साल से लेकर तीस साल तक का मिल जाता है। processing Fees की बात करें तो ये भी processing Fees सेम ही रखा गया है। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए जीरो पॉइंट पचास परसेंट या तीन हजार रुपए, और जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए एक पॉइंट पचास परसेंट या फिर पैंतालीस सौ रुपए। अब ये समझिए कि Gramin Awas loan HDFC का एक पॉपुलर स्कीम है। तो क्यों पॉपुलर हुआ है ये? HDFC का Gramin awas loan जैसे कि नाम से ही क्लियर है, ये ग्रामीण क्षेत्र के लिए है और नगर पंचायतों के लिए है। इसीलिए इसमें आपको देखने को मिलेगा कि इसमें आपको शहरी क्षेत्र जो कि अर्ध शहरी कहा जाता है उनमें भी इसका लोन दिया जाता है। आपको ये समझना पड़ेगा इसमें आप डेयरी किसान है, बागवान के मालिक हैं, किसान है या फिर किसी भी तरह का किसानी करते हैं, चाहे ग्रामीण क्षेत्र में रहते हुए आप कोई भी सरकारी या प्राइवेट जॉब भी करते हैं तो आपको ये Gramin awas loan मिल जाएगा। इसमें जो है आप नया घर बना सकते हैं, घर का मरम्मत करा सकते हैं, अपने घर का फ्लोरिंग करवा सकते हैं, घर का रिनोवेशन करा सकते हैं, घर में और कमरे ऐड करना है वो कर सकते हैं। मतलब किसी भी चीज के लिए आप ये Gramin awas loan लेके इसका फायदा जो है इजीली उठा सकते हैं। यहां तक कि इसमें पूरा क्लियर लिखा गया है, टाइल्स के लिए, पेंटिंग के लिए, घर के अंदर बाहर प्लास्टर के लिए, मतलब हर चीज के लिए आपको ये Gramin awas loan ही मिलेगा। अब ये समझिए कि इसमें आपको चुकाने का समय जो दिया जाता है वो 20 साल से 30 साल तक का दिया जाता है। डिपेंड करता है कि आप कितना लोन अमाउंट ले रहे हैं और आप किस तरह से ईएमआई चुका रहे हैं। processing fees की बात करें तो इसका processing fees जो है वही सेम है, 0.50% या फिर 3000 जो लोग जॉब करते हैं ग्रामीण क्षेत्र में रहकर, और जो लोग किसान हैं या फिर बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए 1.50% या 4500 रुपए। ये तीन चार स्कीम जो थे HDFC home loan के वो सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम थे और सबसे पॉपुलर स्कीम थे। अब ये समझिए कि कौन लोन ले सकता है HDFC bank से और कौन लोग नहीं ले सकता। HDFC से home loan लेने का सबसे पहला शर्त रखा गया है, आपका उम्र 18 साल से ऊपर और 70 साल से कम होना चाहिए। आपका महीने का आय अगर आप जॉब कर रहे हैं उस कंडीशन में कम से कम दस हजार रुपए होना चाहिए, जिसका आपको सैलरी स्लिप जमा करना पड़ेगा। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो साल का इनकम कम से कम 2 लाख रुपए होना चाहिए, तो आपको इसमें आसानी से मिल जाता है। आप जॉब कर रहे हो, आप बिजनेस कर रहे हो, आप डॉक्टर हो, आप वकील हो, आप सीए हो, कोई भी मैटर नहीं करता, हर एक को HDFC जो है home loan देता है। अब ये समझिए कि क्या-क्या पेपर्स आपके पास होने चाहिए HDFC से home loan लेने के लिए और किन पेपर्स के बिना आपको home loan नहीं मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो केवाईसी डॉक्यूमेंट कहा जाता है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपका वोटर आईडी कार्ड, ये चीजें आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास राशन कार्ड वगैरह है तो आपको हेल्पफुल हो जाएगा home loan दिलाने में। सबसे पहले ये समझिए कि जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए जो है पिछला 3 महीने का सैलरी स्लिप जरूरी है, हो सकता है 6 महीने का भी मांगा जा सकता है। अगर आपने टैक्स भरा है तो फॉर्म 16 का कॉपी जरूरी है। पिछला 6 महीने का आपके पास बैंक स्टेटमेंट जो है वो रेडी होना चाहिए और किसी भी तरह से आपके ऊपर किसी भी तरह का एफआईआर नहीं होना चाहिए, करप्शन का चार्जेस नहीं चलता हुआ होना चाहिए, पिछला लोन आपका डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए। ये जॉब के लिए भी और जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी जरूरी है। जो लोग जॉब नहीं करते, जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए कम से कम पिछले 3 साल का उनका जो प्रोफेशनल रिकॉर्ड है, उनका खाता बही जिसको कहा जाता है, इनकम स्टेटमेंट जिसको कहा जाता है, वो होना जरूरी है। पिछले 6 महीने का आपको व्यावसायिक रिपोर्ट पेश करना होता है, जिसमें आपको ये दिखाना होता है कि आपका इनकम हो रहा है और कि और आप कैसे ईएमआई पे करने जा रहे हैं। पिछले 6 महीने का आपको जो है Loss profit and loss statement भी दिखाना होगा, ये भी जरूरी है। कई बार जो है आपको दो से तीन साल तक तक का प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट मांगा जा सकता है। इसके बाद प्रॉपर्टी का दस्तावेज के लिए अपार्टमेंट लेटर एग्रीमेंट का कॉपी होना चाहिए। डेवलपर से अगर आप ले रहे हैं तो उसका सारा डॉक्यूमेंट क्लियर होना चाहिए। जो प्लॉट आप ले रहे हैं वो नगर निगम से अप्रूव होना चाहिए, या फिर अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे हैं तो वो आवासीय प्लॉट होना चाहिए, ना कि एग्रीकल्चर प्लॉट होना चाहिए। एग्रीकल्चर प्लॉट पे लोन नहीं दिया जाता। ये सारे पेपर जो है आपके लिए जरूरी है। सबसे जरूरी सवाल जो आप लोगों ने पूछा था वो था कि HDFC bank में home loan अप्लाई करते समय क्या हम सह आवेदक रख सकते हैं, मतलब एक आदमी के साथ अप्लाई कर सकते हैं? हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे आपका सिबिल स्कोर और मजबूत होता है और लोन का अमाउंट जो है आपको ज्यादा मिलता है। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों ने पूछा था कि बकाया home loan जो है आप एक साथ पेमेंट करना चाहते हैं, मतलब प्री पेमेंट करना चाहते हैं, वो आप HDFC में कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। तो आपको बता दूं कि जहां दूसरे बैंकों के अगर आप कंपेयर करोगे तो प्री पेमेंट करने पे वो आपसे प्री पेमेंट चार्ज लेती है, लेकिन HDFC bank जो है आपसे प्री पेमेंट का कोई चार्ज नहीं लेती, आप बकाया राशि एक साथ जमा कर सकते हो। तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों ने पूछा था कि अगर महिला के नाम पे HDFC bank पे home loan लिया जाए तो क्या कुछ छूट मिलता है? तो हाँ, छूट मिलता है, पांच बीपीएस का छूट मिल जाता है। अलग अलग क्षेत्रों का अलग अलग टर्म एंड कंडीशन है। आप अपना स्टेट लिख दोगे तो मैं आपको कमेंट करके बता पाऊंगा कि आपके यहाँ महिलाओं के लिए HDFC home loan में क्या छूट मिलती है और कितनी ब्याज दर चल रही है। उसके बाद एक और क्वेश्चन जो आप लोगों ने पूछा था कि अगर आप एक साथ लोन लेते हो, मतलब दो व्यक्ति पति पत्नी मिलके एक साथ लोन ले रहे हो, तो उस कंडीशन में आपको जो है टोटल आय का विचार जो होगा, टोटल जो आय कैलकुलेट किया जाएगा वो किस तरह से किया जाएगा। तो आपको बता दें, अगर आप दो लोग एक साथ लेते हो लोन तो उस कंडीशन में दोनों के आय को कैलकुलेट करके उस हिसाब से आपको home loan दिया जाएगा। इसीलिए जब ज्वाइंट home loan लिया जाता है तो उसमें आपको home loan का अमाउंट जो है बहुत ही ज़्यादा मिल जाता है। मतलब अप्रॉक्स पहले एक आदमी के नाम पे आप home loan ले रहे थे, आप दो आदमी मिल के ले रहे हैं और दोनों का जब इनकम जोड़ा जाएगा तो उस कंडीशन में आपको home loan ज़्यादा मिलता है। इन सब के अलावा आपके मन में जो भी क्वेश्चन हो HDFC home loan को लेकर कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। HDFC home loan के अलावा एक्सिस बैंक home loan हो गया, SBI home loan हो गया, इन सब पे भी कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट करना, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। home loan से जुड़ा हुआ सरकार का बहुत सारा स्कीम आने वाला है। अभी जो है एक नया स्कीम आने वाला है सरकार का जिसको आवास योजना कहते हैं, उसमें भी home loan दिया जाएगा, उसको भी समझेंगे। जैसे ही अपडेट आएगा हम आपको इसी चैनल पे करते रहेंगे। इस वीडियो को शेयर कर देना। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।